नमस्कार दोस्तों, DD SAMACHAR की टीम आज ग्राम पंचायत रतनपुरा पहुंची है और आज हमारे साथ खास मुलाकात में वहां के सरपंच प्रेमचंद जी भगोरा। तो इनसे हम जानना चाहेंगे इनका राजनीतिक कैरियर क्या है और उन्होंने जो जनता से वादे किए थे वो पूर्ण हुए कि नहीं हुए और इनका ये कार्यकाल कैसा रहा है। तो सर, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
तो सर, आपका राजनीतिक कैरियर क्या है और आपने राजनीति कब से शुरू की है?
मैंने मेरा राजनीतिक करियर में सीनियर में था, तब से मैं स्कूल में प्रेसिडेंट बना था।
जी।
उस समय मैं प्रेसिडेंट था, उस समय राजेश सिंह पायलट आए थे और हमारे जो एस की सुविधा कराई थी वो राजेश सिंह पायलट ने कराई थी।
जी।
उस समय मैं प्रेसिडेंट था सीनियर सेकेंडरी स्कूल में।
जी।
उस समय से मेरे राजनीतिक में प्रवेश किया है और मैं एन एस का अध्यक्ष भी रहा हूँ, ब्लॉक अध्यक्ष रहा, जिला अध्यक्ष में उपाध्यक्ष पद पे भी रहा, महामंत्री पद पे भी रहा और मैं अभी ब्लॉक कांग्रेस कमेटी में उपाध्यक्ष पद पे हूँ
जी। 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 जी।
और अभी मैं वर्तमान में सरपंच हूँ।
जी।
और मेरे ये चार साल के कार्यक्रम, चार साल साढ़े चार साल हुए, अभी दो महीने के बाद चुनाव है।
जी।
उसमें मैंने जो पंचायत में जो वायदे किए थे वो मैंने लगभग लगभग पूरे कर दिए।
जी।
अभी मेरे जो गांव में नई परिसीमन के आधार पर नई ग्राम पंचायत बनी थी, उसकी बिल्डिंग भी हमने दो साल में पूर्ण हो गई, दो साल से हम उसमें बैठ रहे हैं।
जी। जी।
उद्घाटन भी हमने करा दिया है। इसके बाद पूरे गांव में पानी की व्यवस्था चाहे हैंडपम्पों के द्वारा जो खुदवाने थे वो खुदवा दिए।
जी।
इसके बाद रोड भी सीसी रोड हर गांव में हमने कराए। दूसरा, ग्राम रतनपुरा में लिफ्ट परियोजना का अंतर्गत हमने लाइन की स्वीकृति करा दी है। अभी जैसे अभी यहाँ खेतों में वगैरह धान की बुआई कर रखी है, जैसे ही वो कटेगी हम लाइन भी करवा देंगे।
जी।
तो लगभग इस साल की भी जो गेहूं की फसल होगी वो भी लगभग हमारे ग्रामीणों को मिल जाएगी ऐसा।
तो सर, प्रधानमंत्री आवास आपने कितने दिलवाए हैं और प्रधानमंत्री आवास की क्या स्थिति है, उसमें आपने भाई भतीजावाद भी किया है या पात्रता को देखा गया है?
प्रधानमंत्री आवास में हमारे मेरी ग्राम पंचायत में ढाई सौ सैंक्शन आई थी, उसमें मैंने लगभग पूर्ण करा चुका हूँ।
जी। जी।
और अभी जो अठहत्तर से अठहत्तर लगभग सैंक्शन अभी आई है, अभी हमारे कल ही जितने भी हैं पूर्ण कराए जाए ऐसा आदेश आगे से आदेश आया, हमने पूर्ण करा देंगे।
जी।
और इसमें भाई भतीजावाद कोई नहीं किया है, जैसे वहाँ से लिस्ट आई क्रम अनुसार हमने लिए, कोई मेरा तेरा नहीं किया है।
जी।
और हमारी ऐसा आप आए हैं तो आप देख भी सकते हैं, हमारे सभी लोगों ने लगभग दावे भरे हुए हैं। ऐसा कोई नहीं है कि किसी ने नहीं बनाया और पैसा उठा लिया, ऐसा कोई भी व्यक्ति हमारी ग्राम पंचायत में नहीं मिलेगा।
जी। तो सर शिक्षा का स्तर अपनी पंचायत में कैसा है और सक्रिय राजनेता होने के कारण और आपके पंचायत क्षेत्र के अंदर शिक्षा कैसे चल रही है?
मेरी ग्राम पंचायत में पहले सीनियर सेकेंडरी स्कूल मिडिल तक ही थी, सीनियर नहीं थी। मेरे सरपंच काल बनने के बाद सीनियर सेकेंडरी स्कूल बनाई हमने और उसमें भी हमने आ, साइंस खुलवाई और पहले समय अब हमने हंड्रेड परसेंट रिजल्ट रखा और अच्छी फिर भी हमारे जो लेक्चरर की कमी है, हमने अभी साहब को भी, कलेक्टर साहब को भी कहा है और मंत्री जी को भी कहा है कि हमारे एक दो लेक्चरर की कमी है, उन्होंने शीघ्र हम पूर्ण करा देंगे, ये हमको आश्वासन दिया है और लगभग लेक्चरर आ जाएंगे।
जी। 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 तो सर बालिका शिक्षा के बारे में आपका क्या क्या ध्यान रहता है? बालिकाएं कितनी पढ़ रही है अपने यहाँ?
बालिका मेरे सीनियर सेकेंडरी स्कूल में ढाई सौ बालिका हैं और अच्छी है और पूरी ग्राम पंचायत की बच्चियां यहाँ आ रही हैं और वेल सेट है और पढ़ रही है, आगे बढ़ रही है।
मिड डे मील, पोषाहार और दूध दूध वितरण विद्यालय में होता है, उसकी जानकारी ली और विद्यालय में कभी खाना खाया आपने?
मैंने विद्यालय में खाना चेक हर समय, फिर भी हमारे जो लेक्चरर की कमी है, हमने अभी साहब को भी, कलेक्टर साहब को भी कहा है और मंत्री जी को भी कहा है कि हमारे एक दो लेक्चरर की कमी है, उन्होंने शीघ्र हम पूर्ण करा देंगे, ये हमको आश्वासन दिया है और लगभग लेक्चरर आ जाएंगे।
तो सर बालिका शिक्षा के बारे में आपका क्या क्या ध्यान रहता है? बालिकाएं कितनी पढ़ रही है अपने यहाँ?
बालिका मेरे सीनियर सेकेंडरी स्कूल में ढाई सौ बालिका हैं और अच्छी है और पूरी ग्राम पंचायत की बच्चियां यहाँ आ रही हैं और वेल सेट है और पढ़ रही है, आगे बढ़ रही है।
मिड डे मील, पोषाहार और दूध दूध वितरण विद्यालय में होता है, उसकी जानकारी ली और विद्यालय में कभी खाना खाया आपने?
मैंने विद्यालय में खाना चेक हर समय खाता हूँ, मैं जाता हूँ मैं और देखते हैं खाना अच्छा बनता है कोई उसमें, और फिर भी मेरा जो व्यक्तिगत विशेष है, खाने पे जोर नहीं दे करके, दूध पे जोर नहीं दे करके, मेरा तो विशेष ध्यान है पढ़ाई पे।
जी।
और मैं यही कह रहा हूँ, स्कूल में जाता हूँ, हर स्कूल में जाता हूँ तो खाना पीना तो ठीक बात है, वो बच्चा स्वयं भूख लगेगी अपने घर से खाना खा के आएगा नहीं आएगा वो उसकी लुकआउट की बात है, मगर वहाँ पढ़ाई की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, मेरा ये उद्देश्य है।
जी जी। तो सर और सामान्य योजनाओं से आपने ग्राम पंचायत के अंदर क्या क्या विकास करवाए हैं जो जरूरी थे और पहले कभी हुए नहीं?
ज़रूरी पहले मेरे मेरे पहले तो नहीं हुए थे, मेरे कार्यकाल में मैंने आ, हर जगह सार्वजनिक कुएं, पांच कुएं, हर गांव में एक एक कुआं खुदवाया ताकि पचास से साठ सत्तर फीट कुआं, पचास फीट खुदवाया और कभी भी अकाल की स्थिति उस समय उस कुएं से पानी ले सके और ऐसी स्थिति में जगह पे खुदवाई जहाँ पानी आ, का स्टोरेज हो और उस कुएं में अत्यधिक पानी रह सके ऐसी जगह पे, और जल की भी अच्छी सुविधा हमने कराई।
जी। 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 तो सर सीसी रोड है, सीसी ब्लॉक है, ग्राम पंचायत के अंदर सड़कों की क्या स्थिति है?
अभी हर ग्राम हमारी ग्राम पंचायत में हर गांव में पांच, मेरे ग्राम पंचायत में पांच गांव पड़ते हैं और पांचों गांव में मैंने सीसी रोड बनाए हैं और अच्छे रोड बनाए। आप आपकी टीम के द्वारा जाकर देख भी सकते हैं, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है।
जी। तो सर, स्वच्छ भारत मिशन के तहत आपने क्या कुछ करवाया और स्वच्छता कितनी है अपनी पंचायत के अंदर?
मेरी हमारे ग्राम पंचायत में बिखरे हुए गांव हैं और जहाँ पर भी आ, समूह में मकान है वहाँ साफ सफाई अच्छी है।
जी।
जैसे मेरे ढूंढावाड़ा ले लें आप, वहाँ आप जा सके पूरी टाइम तक, वहाँ साफ सफाई कोई गंदगी नहीं रहेगी। और स्वयं सभी को हम कहते हैं कि अपने स्वयं सफाई कराएं, अपने घर के आगे, घर के आसपास में साफ सफाई रखें तो दूसरा भी साफ सफाई रहेगा। इस तरह का हमारे सभी अपना अपना अपने अपने घर के पास अपना अपने स्वयं लोग साफ सफाई रखते हैं, इसलिए हमारी अच्छी सुविधा और बिखरे हुए गाँव है, इसलिए इतनी सारी हमारे यहाँ गंदगी वगैरह नहीं फैली रहती।
जी। तो सर, नशे के खिलाफ आपने कोई आवाज़ उठाई है?
नशे के खिलाफ हमने आवाज़ उठाई है। आपको पता होगा कि हम जैसे एक साल पूर्व में हमारे यहाँ के लोकप्रिय नेता श्री और पूर्व सांसद श्री तारा ए आई सी सचिव ताराचंद जी भगोरा के सानिध्य में हमने पूरे डूंगरपुर जिले में नशा मुक्ति एक अभियान रैली निकाली थी और पूरे डूंगरपुर जिले में हमने हर पंचायत, हर गांव गांव हम घूम करके हमने नशा मुक्ति अभियान एक आंदोलन शुरू किया था और उसमें काफ़ी फर्क पड़ा और कई लोगों ने नशे में जो भी जैसे बीड़ी, तंबाकू, सिगरेट, दारू, इसमें जो भी नशे के नाम से आते वो सारा लगभग लोगों ने छोड़ा और इतना सारा अभी नहीं, और धीरे धीरे लोग छोड़ने की ओर जा रहे हैं।
जी। तो सर, आगामी पंचायती राज का चुनाव आ रहा है तो आप अपना भाग्य आजमाओगे द्वारा?
आगामी दो महीने के बाद पंचायत राज चुनाव आ रहा है। अब देखो इसमें सीट आरक्षण तो है ही हमारा, फिर भी लॉटरी सिस्टम है, इसमें महिला आती है यहाँ जेंट्स आता है, उसको देखते हुए हम आगे बढ़ेंगे और अपना भाग्य आजमाएंगे।
तो सर, आगामी दीपावली का पर्व आ रहा है तो देशवासियों को और ग्राम पंचायत वासियों को संदेश क्या देना चाहते हो आप?
मैं आगामी पर्व दीपावली का जो त्यौहार आ रहा है उसमें मैं मेरी ओर से और मेरी परिवार की ओर से पूरे देशवासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूं। और साथ में ही जो भी दीपावली के अवसर पर जो आप अपने घरेलू में जो खाद्य सामग्री के रूप में जैसे मावा है, वो आजकल फर्जी मावा आता है, मिलावट मावा आता है, उसको न उपयोग करके जैसे गुड़ से अच्छा कोई मीठा भोजन बनावे और विदेशी जो पटाखे वगैरह जो आते हैं उनका उपयोग नहीं कर करके मतलब और बेमतलबी खर्चा नहीं करके अपनी बचत करें और फालतू का खर्चा नहीं करें, स्वदेशी अपनाएं।
जी। जी। सब देसी अपनाएं। जी। देखते रहें DD SAMACHAR.